Dear students, BSC first year की इस प्रथम कक्षा में आपका बहुत बहुत स्वागत है गनित में प्रथम वर्ष में तीन पेपर्स है पहला पेपर अलजबरा का है, दूसरा पेपर केलकुलस का है और तीसरा पेपर कॉडिनेट जोमेट्री और वेक्टर केलकुलस का है हम यहाँ सेकेंड पेपर केलकुलस से प्रागप करेंगे केलकुलस की भी दो बुक्स है, एक अवकलन कनित यानि डिफरेंशल केलकुलस और दूसरी है इंटीगरल केलकुलस यानि समा कलन कैलकुलस के इस differential कैलकुलस के पार्ट में सबसे पहले हम polar coordinates की जानकारी प्राप्त करेंगे पिछले वर्ष आपने कार्थिक निर्देशंग यानि xy क्या होते हैं किसी भी बिंदू के कार्थिक निर्देशंग xy के बारे में आपने जानकारी प्राप्त कर ली थी और इस पर्ष हम उससे आगे polar coordinates यानि ध्रूवी निर्देशंग के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे तो जैसे हम कार्थिक निर्देशंग को में एक fix point जिसको हम मूल बिंदू या origin कहते थे यहां भी हम एक fix point consider करेंगे polar coordinates में उस fix point को हम origin नहीं कहके मूल बिंदू यानि ध्रूव और pole इंगलिश मोज को pole कहेंगे इस मूल बिंदू यानि pole से गुजरती वी एक इस्थिर रेखा लेंगे उस इस्थिर रेखा को initial line यानि प्रारंबिक रेखा कहते हैं जिस बिंदू की निर्देशंग हमें लेने हैं अब यहां आर का मतलब यह है कि उस बिंदू को अगर हम pole से मिला दें तो जो सरल रेखा प्राप्त होती है वो आर को रिप्रेजन करती है और उस सरल रेखा और प्रारंबिक रेखा ओए कि मद्धे जो कौन बनता है anti-clockwise उस कौन को हम थीटा से introduce करते हैं और इस थीटा को इस एंगल थीटा को हम vectorial angle कहते हैं यानि op is equal to r radius vector कहलाता है यानि धुरुवांतर रेखा कहलाती है और जो एंगल aop है जिसे हम थीटा से सिंबल देंगे उसको हम vectorial angle यानि धुरुवांतर कौन कहते हैं और ये जो p के निर्देशंक r थीटा हमें प्राप्त हुए इन्हीं को हम उस बिंदु p के polar coordinates के रूप में व्यक्त करते हैं यूं कहें कि उन्हीं को हम polar coordinates कहते हैं अब हमें जब हम कार्टिक निर्देशंक पड़ चुके हैं और आप polar की अभी अभी हमने जानकारी प्राप्त की है तो स्वाभा अभी प्रेश्न है कि दौनों की बीच में क्या संबंद है तो अब हम relation between Cartesian and polar coordinates के बारे में जानकारी प्राप्त करें तो सरव प्रथम फिर हम एक स्थिर बिंदू जिसे हम मूल बिंदू कहँए या धूरूव कहँए लेंगे पहले हम कार्थिक निर्देशंक की बात करें तो इस बिंदू से गुजरने वाली स्थिर ख्षतिज रेखा जो की हमारी OX है और और द्व भी डालें X-axis पे OX को यहां हम X-axis कहेंगे OY को हम यहां Y-axis कहेंगे और P से जो X-axis पे लंब डाला है वो हमारा PM है और Y-axis पे जो लंब डाला है वो हमारा PN है और यहां पे जो PM होगा वो Y के बराबर होगा और जो OM है वो हमारा X के बराबर होगा अब इसी बिंदू P को अगर हम polar coordinates की बात कहें तो R theta representation देंगे और उस case में जो O P होगा P को O से मिला देंगे और O P जो होगा वो R के बरावर होगा R यानि दुरुवान तर रेखा और O M या यूं कहें कि O X को हम इस्थे रेखा मानते वे O X और O P के बीच जो कौन बनेगा वो हमारा theta होगा तो आप देखें कि यह एक right angle triangle नजर आ रहा O P M जहां जो P M O है वो 90 degree का कौन है तो इस right angle triangle से अगर हम तेकौन मितिक की तरब चलें तो हमारे पास सीधा सीधा सम्बन्द प्राप्त होता है X is equal to R cos theta और Y is equal to R sin theta अब ये जो दो सम्बन्द है ये main हमारे relations हो गए Cartesian और polar coordinates के पीछ में इनहीं से अगर हम सबसे पहले इन दोनों को square और add करें तो हमारे पास एक और सम्बन्द आता है R is equal to X square प्लस Y square या यूं कहें R is equal to root of X square प्लस Y square R यानि दुवांतर रिखा का मान Cartesian के सम्बन्द में root of X square प्लस Y square के बराबर होगा है दूसरी तरफ अगर हम इन दोनों सम्बन्दों को divide करें तो हमारे पास एक और relation आता है जो की 10 theta is equal to Y by X या इसे हम यूँ भी लिख सकते हैं कि theta is equal to 10 inverse of Y by X तो इन दोनों सम्बन्दों से हमें R और theta X और Y के संदर्ब में राप्त हो जाते हैं और यही हमारे important results हैं जो की ये show करते हैं कि कार्तिक और धुरुवी निर्देशांकों में क्या सम्बन्द है